और दोस्तों, क्या हाल चाल? तो लगता है आप भी नौकरी की तलाश में हो, तो बिल्कुल चिंता मत करो, सही वीडियो पे आए हो। ये चैनल पे बिल्कुल 100% गिन्यू जॉब अपडेट्स आती है और आज मैं आपके लिए बहुत झकास जॉब अपडेट ले आया हूं। सबसे सही, आपको यहां कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है और घर बैठे अपने Mobile Phone से कभी भी और कहीं भी काम कर सकते हैं। क्यों अगाया ना स्वाद? तो फिर और सुनना, यहां कोई स्किल्स की जरूरत नहीं है, बस आपको फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब चलाना आना चाहिए एंड बस कंटेंट upload करना है। और ये काम करके आप घर बैठे आराम से 2000 प्रतिदिन कमाओगे। तो अगर सच में काम करना चाहते हो और यहां अप्लाई करना चाहते हो तो आइए मेरे साथ मेन स्क्रीन पर, जहां आराध्य आपको पूरी जानकारी देगा।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to Naukri Finder. दोस्तों आज आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त अमेजिंग जॉब अपॉर्चुनिटी लेके आओ, जहां पे आपको घर बैठे काम करना है, कहीं पे भी जाने की जरूरत नहीं है। और ये जो वैकेंसी है ये अभी अभी वैकेंसी आई हुई है, तो जितना जल्दी अप्लाई करोगे उतने जल्दी चांसेस है आपको जॉब मिलने के। दोस्तों कंपनी बहुत ही ज़्यादा जेन्यून है और ट्रस्टेड है, जिसका नाम आपने सुना होगा, और कंपनी का नाम है यहाँ पे स्पोर्ट्स कीड़ा। जी हाँ दोस्तों, स्पोर्ट्स कीड़ा की बहुत सी वेबसाइट्स जो है वो, जी हाँ दोस्तों, स्पोर्ट्स कीड़ा की बहुत सी एडवर्टाइजमेंट्स वगैरह आपने टीवी पे देखी होगी, Mobile फ़ोन्स पे देखी होगी, इंस्टाग्राम वगैरह पे बहुत जम के इनका प्रमोशन होता है और यहाँ पे आपको काम करने का मौका मिल रहा है। तो थोड़ा सा अपन स्पोर्ट्स कीड़ा के बारे में जानते हैं, उसके बाद अपने अपन इसके जॉब रोल पे भी आएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि फैंस जो है इनको don't just follow the sport, they feel it, ठीक है, दे पेन, पैशन रहता है, गट्स रहता है, ग्लोरी रहता है स्पोर्ट्स के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो काम रहने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाला है। जो स्पोर्ट्स फैंस है, जैसे क्रिकेट वगैरह के फैंस है, तो उनके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि कैसा है कि आपको यहाँ पे काम करने में मज़ा भी आएगा और आप अच्छा सा, अ, जो रेवेन्यू है वो अर्न भी कर सकते हो, ठीक है। स्पोर्ट्स क्रीड़ा के बारे में यहाँ पे ये ग्लोबल स्पोर्ट्स कंटेंट वगैरह प्लेटफॉर्म है इनका बहुत बड़ा, आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। मार्केट लीडर है यूएस वगैरह में, तो इनके ये भी देख सकते हो 11 मिलियन मंथली यूजर्स भी है इनके, ठीक है, उससे ज़्यादा जाते हैं। तो यहाँ पे इनकी जो अपॉर्चुनिटी है वो अपन यहाँ पे देख लेते हैं कि we are the fast growing digital content platform dedicated to Indian e sports industry. We produce high quality content covering everything from game updates to team highlights, players profiles to industry. जैसे क्रिक बज वगैरह आपने देखा होगा, है ना, तो वहाँ पे सारी प्लेयर्स की इन्फॉर्मेशन, कौन सी मैच कब है, क्या है, है ना, कौन से कौन से प्लेयर्स है, कितने प्लेयर्स रहने वाले, ये सारी चीज़ें जो है दोस्तों उसमें डिटेल्स दी रहती है। तो उसी टाइप का स्पोर्ट्स कीड़ा में भी वो सारी चीज़ें यहाँ पे रहती है। अब दोस्तों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देखते हैं कि आपको यहाँ पे काम क्या करना रहेगा। कंपनी के बारे में तो आपने जान लिया, अब काम क्या आता है। तो आपको यहाँ पे बेसिकली सोशल मीडिया मैनेज करना रहेगा कंपनी का, ठीक है। तो manage daily social media activities across various platform, जैसे कि Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, by creating, scheduling and publishing engaging content.
आज का ज़माना दोस्तों आप सभी को पता होगा कि वो है डिजिटल कंटेंट क्रिएशन का, ठीक है। जो यहाँ पे अगर वायरल होता है वो जो रेवेन्यू अर्न करता है और उसी का बोला बाला रहता है मार्केट में, ठीक है। तो आप सभी ने रील्स देख रहे होंगे, आप पोस्ट देख रहे होंगे, जितने लाइक्स आएंगे उतना ज़्यादा ये वायरल होता है, ठीक है। अब दोस्तों आपका काम क्या है, आपका जो कंटेंट है वो आपको बनाना रहेगा और इनके जो चैनल है यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर, फेसबुक पे वो डालना रहेगा, ठीक है। बेसिकली तो कंपनी आपको इन्फॉर्मेशन देगी, वो आपको क्रिएट करके डालना रहेगा। उसके लिए आपको इंडस्ट्री की रिसर्च करना जरूरी है कि क्या चल रहा है मार्केट में, क्या लेटेस्ट ट्रेंड्स है, न्यूज़ है, कॉन्ट्रोवर्सीज है, उसके लिए आपको इन्फॉर्मेशन क्रिएट करके आपको डालना रहेगा। अब उसके लिए दोस्तों ऐसा तो नहीं है कोई भी उठ के जो है इंस्टाग्राम जो यूज़ करता है वो डाल देगा। आपको एसईओ मतलब सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन आपको आना चाहिए। आपको कैसे हैशटैग डालना है, कीवर्ड्स क्या डालना है, ट्रेंडिंग टॉपिक्स कैसे रिसर्च करना है वो कैसे डालना है, एंगेजमेंट कैसे इंक्रीज करना है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास रहनी चाहिए। अब कंटेंट स्ट्रेटेजी हो गया, फिर सोशल मीडिया के साथ जो एंगेजमेंट है, लाइव स्ट्रीम्स हो गया, पोल्स हो गया, डिस्कशन, ये सारी जो है दोस्तों एक्टिविटीज़ आपको सोशल मीडिया पे करनी रहेगी बेसिकली। तो यही सारी चीज़ें दी हुई है, तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। और सबसे सही दोस्तों यहाँ पे जो है ना, अगर आपके पास थोड़ा सा बीजीएमआई जैसे पबजी वगैरह हो गया उसका नॉलेज रहता है, क्रिकेट का नॉलेज रहता है, एडिटिंग वगैरह आपको आती है, कंटेंट क्रिएशन सोशल मीडिया पे आपको इंटरेस्ट है, तो आप आराम से यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। डेली न्यूज़ वगैरह जो है आपको यहाँ पे देखना रहेगा, अपडेटेड रहना रहेगा और ये सारी चीज़ें आपको रहेगी। तो इसके लिए अगर आपके पास थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है और आप 12th पास एंड अबव के लोग हो तो बिंदास यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने की स्टेप बहुत ही सिंपल है। अप्लाई नाउ के ऊपर आप क्लिक करते हो, जहाँ पे आपको रिज्यूम डालना रहेगा। रिज्यूम में social media marketing, content creation ऐसी चीज़ें डालोगे तो ही कीवर्ड से आपका रिज्यूम सिलेक्ट होगा, ठीक है। बहुत से लोग बोलते हैं कि यार मेरा रिज्यूम शॉर्टलिस्ट ही नहीं होता, मेरे को कोई जॉब मिलती ही नहीं है। तो दोस्तों आपका रिज्यूम अप टू डेट रहता नहीं है। एक बार आप रिज्यूम बनाना सीख लो तो आपको आसानी होगी। अगर आप चाहते हो तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कैसे रिज्यूम बनाया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको कीवर्ड्स वैसे डालने रहेंगे सोशल मीडिया से रिलेटेड, तो वो एक चीज़ होगी। आपको यहाँ पे full name, last name, email ID, mobile number, ये सारी चीज़ें डाल के एड्रेस वगैरह और स्किल्स क्या क्या है वो भी आपको यहाँ पे डालना रहेगा। और जैसे डिजिटल मार्केटिंग हो गया या बाकी सारी चीज़ें, और कितना एक्सपीरियंस है वो भी आपको डालना रहेगा। एटलीस्ट मिनिमम 1 ईयर का आप यहाँ पे डाल दो। फिर एजुकेशन डिटेल्स वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो करके यहाँ पे फोटो, रिज्यूम, कवर लेटर तो यहाँ पे लिखा नहीं है, मतलब स्टार मार्क नहीं है, लेकिन रिज्यूम आपका रहना चाहिए। और उसके बाद आपको सबमिट एप्लीकेशन रहने करना पड़ेगा। अब सबमिट एप्लीकेशन करने के बाद दोस्तों विद इन आप बोल सकते हो 3 टू 4 डेज़ के अंदर उनकी तरफ से आपको रिस्पॉन्स आ जाता है, अगर आप सिलेक्ट हो जाता है आपका रिज्यूम। उसके बाद आपका इंटरव्यू रहता है। इंटरव्यू में बेसिक आपको क्रिकेट के बारे में, स्पोर्ट्स के बारे में क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि आपको कितना इंटरेस्ट है, कितने आप लेटेस्ट ट्रेंड्स को फॉलो करते हो, वो सारी चीज़ें आपको देखी जाएगी आपके। और उसके बाद दोस्तों उसके बेसिस पे सिलेक्शन रहेगा, ठीक है। तो बेसिकली आपको लेटेस्ट ट्रेंड्स वगैरह पता रहने चाहिए, स्पोर्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन रहनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको देखना रहेगा, ठीक है। तो आपको बस कंटेंट जो है वो आपको upload करना रहता है फोटोज़, वीडियोज़ के फॉर्म में और रील्स वगैरह के फॉर्म में, दैट्स इट. तो ये थी दोस्तों आज की जॉब अपडेट। जितना जल्दी अप्लाई करोगे उतने जल्दी चांसेस है कि आपको यहाँ पे जॉब मिले। All the very best and have a nice day. Please like, share and subscribe.